हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है बिहार लेखपाल भर्ती 2024, जिसमें हम सब करने वाले हैं बिहार पंचायत practice set number 3। बिहार पंचायत से रिलेटेड ये वाला सेट खत्म होने के बाद हम सब 120 क्वेश्चन कर लेंगे। इसका 80 क्वेश्चन और आएगा क्योंकि इसमें नगर पालिका भी मैं ऐड कर दूंगा और थोड़ा बिहार के बारे में भी जान लेंगे क्योंकि वहां से भी प्रश्न रहने की उम्मीद है, मेरा अनुमान कहता है, तो थोड़ा बहुत जान लेंगे उसी में। और दो सेट और आएगा, दो से तीन सेट आ सकता है आपका बिहार पंचायत का प्रैक्टिस सेट का। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा जहां से आपको पीडीएफ मिलेगा, तो ज्वाइन कर लें और वहां से आप पीडीएफ ले सकते हैं। पहला क्वेश्चन, एन रामाकृष्ण कृष्ण याया के अध्यक्षता में सामुदायिक विकास एवं पंचायती राज पर पांचवी पंचवर्षीय योजना के सूत्रण के लिए गठित कार्य दल कब बनाई गई? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर उन्नीस सौ बहत्तर, दूसरा है उन्नीस सौ छियासठ, तीसरा है उन्नीस सौ पैंसठ और चौथा है उन्नीस सौ तिरसठ। तो पहला का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर उन्नीस सौ बहत्तर। देखिए मैं चार ऑप्शन इसलिए बोल देता हूं क्योंकि मेरा आदत है बोलने का, मैं डायरेक्ट आंसर बताता हूं तो कंफर्टेबल महसूस नहीं करता हूं, तो प्लीज आप सब मैनेज कर लेंगे, ठीक है। अकाउंटेंसी में मैं डायरेक्ट आंसर बोल दूंगा, ठीक है। चलिए दूसरा, श्रीमती दया चौबे की अध्यक्षता में किस वर्ष सामुदायिक विकास एवं पंचायती राज पर गठित समिति बनाई गई? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर उन्नीस सौ बहत्तर, दूसरा है उन्नीस सौ इकसठ, तीसरा है उन्नीस सौ छिहत्तर और चौथा है उन्नीस सौ छियासठ। ऑप्शन बोलने का मतलब ये होता है कि आप सब भी अनुमान लगाएं कि कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है। तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर उन्नीस सौ छिहत्तर। क्वेश्चन नंबर तीसरा, पंचायत में सीटों का आरक्षण की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ए, दूसरा है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस सी, तीसरा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डी और चौथा है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के। तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डी। चौथा, किस अनुच्छेद में पंचायत के चुनाव की रूपरेखा है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ए, दूसरा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी, तीसरा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एच और चौथा अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के। तो फोर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांचवा, किस वर्ष पहली बार राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत ग्राम पंचायत का स्वशासन की इकाई के रूप में उल्लेख किया गया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर उन्नीस सौ बावन, दूसरा है उन्नीस सौ चौवन, तीसरा है उन्नीस सौ पचपन और चौथा है उन्नीस सौ पचास। तो पांच का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर उन्नीस सौ पचास। सिक्स है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का शुभारंभ कब हुआ? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तीन नवंबर उन्नीस सौ पचास, दूसरा है दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन, तीसरा है पांच सितंबर उन्नीस सौ साठ और चौथा है सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन। तो सिक्स का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन। क्वेश्चन नंबर सेवन, दूसरी पीढ़ी में पंचायती राज की शुरुआत पश्चिम बंगाल में संपन्न हुए पंचायत चुनाव से हुआ, यह कब हुआ था? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर चार जून उन्नीस सौ अठहत्तर, दूसरा है पांच जुलाई उन्नीस सौ अस्सी, तीसरा है पांच नवंबर उन्नीस सौ इक्यासी और चौथा है छह अगस्त उन्नीस सौ उनचास। तो सेवन का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर चार जून उन्नीस सौ अठहत्तर। आठ है, पंचायती राज दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पच्चीस दिसंबर, दूसरा है चौबीस अप्रैल, तीसरा है तीस सितंबर और चौथा है बीस मई। तो एट का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर चौबीस अप्रैल।
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, किस अनुच्छेद में पंचायत की परिभाषा का वर्णन है? डेफिनेशन ऑफ पंचायत। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद 243 एच, दूसरा अनुच्छेद 243, तीसरा अनुच्छेद 243 ई और चौथा अनुच्छेद 243 एम। तो नाइन का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दूसरा अनुच्छेद 243। दस इक्कीस अनुच्छेद में ग्राम सभा का वर्णन है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद 243 ई, दूसरा है 243 एम, तीसरा है 243 ए और चौथा है 243 जी। ये सब अनुच्छेद है। तो 10 का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर 243 ए। क्वेश्चन नंबर 11, किस अनुच्छेद में पंचायत के गठन का प्रावधान है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद 243 सी, दूसरा अनुच्छेद 243 जे, तीसरा अनुच्छेद अनुच्छेद 243 एफ और चौथा अनुच्छेद 243 ओ। ये तो आपको बात पता चल गया होगा कि पंचायत का जितने भी प्रावधान दिए गए हैं वो अनुच्छेद 243 में ही है, तो ऐसे भी प्रश्न आ सकता है। तो 11 का सही आंसर हो जाएगा फिलहाल पहला नंबर अनुच्छेद 243 सी, इसलिए मैं सारा अनुच्छेद 243 का भाग करवा दूंगा, ठीक है। 12, पंचायत का संविधान का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद 243 बी, दूसरा अनुच्छेद 243 के, तीसरा अनुच्छेद 243 एल और चौथा अनुच्छेद 243 आई। तो 12 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर अनुच्छेद 243 बी। तेरहवां प्रश्न, स्थानीय शासन के विषय को संविधान की किस अनुसूची में राज्य सूची में दर्शाया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर सातवीं, दूसरा आठवीं, तीसरा है नौवीं और चौथा है बारहवीं। तेरह का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर सातवीं। फोर्टीन है 2013 में किसकी अध्यक्षता में आम वस्तुओं एवं सेवाओं की कुशल आपूर्ति के लिए पंचायत के उत्तोलन की विशेषज्ञ समिति बनाई गई? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मणिशंकर अय्यर, दूसरा है राजवंत संधू, तीसरा है वी रामचंद्रन और चौथा है ललित माथुर। तो 14 का सही आंसर हो जाएगा पहला number Manishankar Aiyar. Question number 15, किस वर्ष वी रामचंद्रन की अध्यक्षता में डीआरडीए यानी जिला ग्रामीण एजेंसी के पुनर्गठन के लिए एक समिति का गठन किया गया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 2013, दूसरा है 2015, तीसरा है 2010 और चौथा है 2018। तो 15 का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर 2010। 16 है पशुपालन, दुग्ध व्यवस्था तथा मत्स्य पालन को किस अनुसूची में दर्शाया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुसूची 12 यानी शेड्यूल 12, दूसरा अनुसूची 11, तीसरा अनुसूची 9 और चौथा अनुसूची 3। तो 16 का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर अनुसूची 11। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, पैसा अधिनियम जो कि पंचायत से संबंधित संविधान का भाग 9 पांचवी अनुसूची में वर्णित क्षेत्रफल लागू नहीं होता है, यह किस वर्ष आया था? पैसा अधिनियम, ठीक है, इसको याद रखेंगे डायरेक्टली। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 2001, दूसरा है 2005, तीसरा है 2006 और चौथा है 1996। तो 17 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 1996। 18, ग्रामीण विकास और खादी ग्राम एवं कुटीर उद्योग को किस अनुसूची के अंतर्गत वर्णित किया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुसूची 6, दूसरा अनुसूची 7, तीसरा अनुसूची 5 और चौथा अनुसूची 11। तो 18 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 अनुसूची 11। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 19वां प्रश्न, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस के रूप में पारित हुआ और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभाव में आया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर वीपी सिंह सरकार, दूसरा नरसिम्हा राव सरकार, तीसरा इंदिरा गांधी सरकार और चौथा डॉक्टर मनमोहन सिंह सरकार। तो 19 का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर नरसिम्हा राव सरकार। उस टाइम प्रधानमंत्री श्री नरसिम्हा राव थे, ठीक है। ट्वेंटी एस बी मिश्रा की अध्यक्षता में किस वर्ष पंचायत एवं सहकारी समिति पर गठित कार्य दल की स्थापना की गई? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर उन्नीस सौ बासठ, दूसरा है उन्नीस सौ साठ, तीसरा है उन्नीस सौ इकसठ और चौथा है उन्नीस सौ बासठ। तो बीस का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर उन्नीस सौ इकसठ। क्वेश्चन नंबर 21, इक्कीसवां प्रश्न, द्विस्तरीय पंचायत समिति की सिफारिश किसके द्वारा किया गया था? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अशोक मेहता समिति, दूसरा है बलवंत राय मेहता समिति, तीसरा जी वी के राव समिति और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो 21 का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर अशोक मेहता समिति। 22 किस वर्ष गठित वी एन गाडगिल की अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई जिसमें यह कहा गया कि पंचायती राज संस्थाओं को प्रभावकारी कैसे बनाया जा सकता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 1990, दूसरा है उन्नीस सौ बयानवे, तीसरा है उन्नीस सौ सतासी और चौथा है उन्नीस सौ अठासी। तो 22 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर उन्नीस सौ अठासी। देखिए डायरेक्ट भी आप याद रखिए कि वी एन गाडगिल जो समिति बनी थी वो उन्नीस सौ अठासी ईस्वी में बनी थी, डायरेक्ट भी क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 23, तेईसवां प्रश्न, सामाजिक समृद्धि जिसमें विकलांग व मानसिक रोगी की समृद्धि निहित हो किस अनुसूची में वर्णित किया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुसूची ग्यारह, दूसरा अनुसूची बारह, तीसरा अनुसूची तीन और चौथा अनुसूची चार। तो तेईस का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर अनुसूची ग्यारह। चौबीस, सरपंच अपना त्याग पत्र किसे देता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मुखिया, दूसरा है पंच, तीसरा है पंचायत समिति के विकास अधिकारी और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो 24 का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर पंचायत समिति के विकास अधिकारी। क्वेश्चन नंबर होगा आपका 25, मुखिया या उप मुखिया अपना त्यागपत्र किसे देता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर जिला पंचायत राज अधिकारी, दूसरा है वार्ड मेंबर, तीसरा है मुख्यमंत्री और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो 25 का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर जिला पंचायत राज अधिकारी। 26, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 1912, दूसरा 1913, तीसरा 1916 और चौथा 1920। तो 26 का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर 1916। देखिए उच्च न्यायालय यहाँ पे क्यों आ गया प्रैक्टिस सेट में, जबकि मैं बिहार पंचायत पढ़ा रहा हूं, तो थोड़ा बहुत आपको बिहार का भी नॉलेज रखना है, क्योंकि उससे भी जीए जो आपका एक पार्ट है जनरल अवेयरनेस, वहां से उसमें जो प्रश्न पूछेगा वो यही सब प्रश्न रहेंगे, ठीक है। लेकिन अवेयरनेस का मतलब होता है कि रिसेंटली क्या क्या घटना घटित हुआ है। तो अगर आप सब बोलेंगे कि जीए के ऊपर भी पांच वीडियो अगर आप लेके आए तो मैं आपको इधर रिसेंटली जो जो भी मुख्य मुख्य चीज हुआ है उसके पे ऊपर मैं करंट अफेयर्स की दृष्टि से एक वीडियो ले आऊंगा, मतलब एक वीडियो नहीं चार पांच वीडियो ले आऊंगा अगर आप सब कमेंट करेंगे तब। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप सब जरूर इसके बारे में मुझे बताएंगे, ठीक है। 27, विधानसभा में एससी और एसटी यानी शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब का आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अड़तीस और दो सीट, दूसरा है 25 और 6 सीट, तीसरा है 26 और 3 सीट और चौथा है 32 और 2 सीट। तो 27 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर 38 और 2 सीट, यानी बिहार विधानसभा में एससी के लिए 38 सीट है और एसटी के लिए यानी शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए यानी अनुसूचित जनजाति के लिए 2 सीट है, ठीक है। चलिए 28, बिहार का लोकसभा सीट कितना है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 60, दूसरा है बावन, तीसरा है 40 और चौथा है पैंसठ। तो 28 का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर 40। चलिए उनतीसवां प्रश्न, बिहार विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? ये तो इजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट आंसर लिख लीजिए 243, ठीक है। 30, लोकसभा में अनुसूचित जाति की आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा पहला नंबर 6, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 31, बिहार का अड़तीसवां जिला कौन सा है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर शिवहर, दूसरा है अरवल, तीसरा है किशनगंज और चौथा है पूर्णिया। तो इकतीस का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर अरवल। बत्तीस, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पंचायत के कार्यकाल की चर्चा किस अनुच्छेद में की गई है? मतलब पंचायत का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, ये आपको पता है। तो बत्तीस का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ई। ऑप्शन मैं पढ़ता हूं ताकि आपके माइंड में ऑप्शन भी चले, क्योंकि वहां पे चार ऑप्शन आपको दिखेगा, तो इस वजह से यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस, बिहार में विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर पचहत्तर। चौंतीस, बिहार का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व कितना है? तो इसका आंसर हो जाएगा सोलह, लोकसभा में था चालीस, राज्यसभा में है सोलह, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, किस स्वतंत्रता सेनानी ने पंचायत के संबंध में यह कहा कि भारत की आत्मा गांव में बसती है, और उन्होंने यह बोला था कि पंचायत को विकसित कीजिए, डेवलप कीजिए पंचायत को। तो इसका आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर महात्मा गांधी। छत्तीस, किस राज्य ने पहली बार ग्रामीण गांव और शहरी क्षेत्र के बीच एक मध्यवर्ती कदम के रूप में पंचायत शहर की शुरुआत की, यानी कोऑर्डिनेट करने के लिए गांव और शहर के बीच एक चीज की शुरुआत की जिसका नाम था पंचायती शहर। तो ये किस राज्य ने की थी? तो छत्तीस का आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर तमिलनाडु। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, नगर पालिका का वार्ड पार्षद निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? आपका कम से कम उम्र कितना होना चाहिए? तो सैंतीस का आंसर हो जाएगा पहला नंबर इक्कीस वर्ष। अड़तीस, नगर पंचायत के क्षेत्र के लिए अधिकतम कितने वार्ड पार्षदों का प्रावधान है? तो अड़तीस का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर पच्चीस वर्ष। चलिए इस प्रैक्टिस सेट का आखिरी दो क्वेश्चन, बिहार का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका आंसर हो गया दूसरा नंबर चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। चालीस, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम को किस अनुसूची में रखा गया है? तो चालीस का सही आंसर हो जाएगा आपका पहला नंबर ग्यारहवीं अनुसूची में रखा गया है। तो ये था बिहार लेखपाल भर्ती 2024 बिहार पंचायत से related practice set number three. General awareness जो आपका है जीए पार्ट, उसके बारे में आप सब नीचे जरूर कमेंट करें और मैं कम्युनिटी में भी डाल देता हूं। क्या आपको जीए का भी पांच छह वीडियो चाहिए जो कि रिसेंटली आ, कोई भी घटना घटित हुई है तो उसके ऊपर मैं बात करूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे। और आज अकाउंटेंसी का आपका एक से दो सेट आएगा हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। तो एक ही में रहेगा, बाइलिंगुअल रहेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, जल्दी से ज्वाइन कर लें, वहां से पीडीएफ पा सकते हैं। Thank you.